साथियों, आपने देखा कि नहीं देखा, मोदी जी ने अपने एक भी सांसदों को नहीं छोड़ा। जो लोग विधानसभा चुनाव जीत गए ना, पहले तो उन्हें लोकसभा से इस्तीफा देने को कहा, आप देख लीजिए ना। और जैसे ही इनका इस्तीफा स्वीकार हो गया, तुरंत इन्हें सरकारी बंगला खाली करने का आदेश आ गया। कोई नहीं बचा, मंत्री भी नहीं। मगर सोचिए, अगर इन सांसदों के नाम राहुल गांधी, प्रियंका गांधी या सोनिया गांधी होता तो क्या होता? जरा संवाद करें क्या? मान लीजिए इनका नाम राहुल गांधी है और ये संसद सदस्य नहीं रहे और इन्हें बंगला खाली करने का NOTICE आ गया, तो क्या जवाब देंगे? जानना चाहते हैं? पूछ लें। राहुल जी क्या कहेंगे, बताइए ना।
ये जो घर है 19 साल के लिए हिंदुस्तान की जनता ने मुझे दिया। पहले मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूँ और सच्चाई बोलने की कीमत है आजकल, मैं कीमत चुकाता जाऊँ क्योंकि ये ये घर मुझे हिंदुस्तान की जनता ने दिया था। 19 साल में यहाँ रहा, मुझसे छीन लिया गया है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बंगला छीन लिया गया है, नियम के अनुसार निकाला जा रहा है या छीन लिया गया है? एक बार फिर से बोलिए तो।
नहीं, मैं नहीं चाहता हूँ, रहना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि, क्योंकि ये ये घर मुझे हिंदुस्तान की जनता ने दिया था। 19 साल में यहाँ रहा हूँ, अब मुझसे छीन लिया गया है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
चलिए यही सवाल लोकसभा में आपके नेता से भी पूछ लेते हैं। क्या अधीर बाबू, सही में आपके नेता से बंगला छीन लिया गया है? आप तो नियम कानून अच्छे से जानते होंगे, जरा बताइए ना।
बंगला खाली कर रहे हैं, ये जबरदस्ती है, ये लोग का तानाशाही है। बंगाल में भी तानाशाही चल, यहाँ BJP के तानाशाही चल रहे हैं। क्या करें, हमारे हमारे खिलाफ पार्लियामेंट में ये लोग, हम हम इन लोग का खिलाफ पार्लियामेंट हम लोग आवाज उठाते हैं, इसलिए बदला लेना चाहते हैं, ये बदला की भावना से कर रहे हैं।
अब एक सवाल प्रियंका वाड्रा जी से भी पूछ ही लेते हैं। प्रियंका जी, ये जो बंगला खाली करने के लिए कहा गया है, तो क्या मोदी जी ने ये डराने के लिए किया है? बताइए ना।
कहा वो एकदम सच है, उन्होंने सच्चाई बोली सरकार के बारे में, इसीलिए ये सब हो रहा है उनके साथ। लेकिन बहुत हिम्मत वाले हैं, बिल्कुल डरते नहीं है, नहीं डरेंगे और अपना संघर्ष जारी रखेंगे।
एक सवाल दोस्तों राघव चड्ढा से भी पूछ लेते हैं। क्यों चड्ढा साहब, आप क्या कहेंगे?
मैंने आज तक दो बार राज्यसभा में भाषण दिया, स्पीच दी। जब पहली बार मैं बोला राज्यसभा में अपनी मेडन स्पीच दी, उसके कुछ ही दिनों बाद मेरे सरकारी आवास को कैंसिल करने के लिए मुझे चिट्ठी आ गई।
ओहो हो, ये केजरीवाल के लोग ना अलग ही टशन में जीते हैं। इनसे कोई भी सवाल पूछो, घुमा फिरा कर अपने में ही ले आते हैं। वैसे इन्हें भी NOTICE आया था, बता दूं। मगर दोस्तों आज ये जानना जरूरी है कि एक नियम जो देश में हर किसी के लिए बनते हैं, वो कैसे गांधी परिवार या विपक्ष एक नैरेटिव के रूप में पेश कर देते हैं। और आज मैं इसी को डिकोड कर रहा हूं।
साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। आज मैं उस खबर की चर्चा करूँगा जिससे आपको पता चलेगा कि मोदी सरकार में कानून का राज सबसे ऊपर है। देश में विपक्ष हो या सत्ता पक्ष, सबके लिए, सभी सांसदों के लिए नियम और कानून एक समान रूप से लागू होते हैं। सत्ता पक्ष या विपक्ष के सांसद होने के नाते कि ये सत्ता पक्ष से हैं, ये विपक्ष से हैं, उनमें कोई अंतर नहीं किया जाता है। अब क्यों कह रहा हूं ये समझिए। हाल ही में दोस्तों जो संपन्न हुए पाँच राज्यों की विधानसभा चुनाव, उसमें भारतीय जनता पार्टी ने अपने कई सांसदों को राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चुनाव लड़ने के लिए मैदान में उतारा था और इनमें से चुने गए सांसदों में से 10 सांसदों ने अपना इस्तीफा लोकसभा की सदस्यता से दे दिया है। बड़े ध्यान से समझ लीजिए, ये चुनाव जीत गए और कायदे से अगर चाहे ना तो ये कई महीने तक रुक सकते हैं, दोनों के रह सकते हैं, लेकिन इन्होंने इस्तीफा दे दिया। जब जीत गए तो मोदी जी ने कहा कि भैया अब इस्तीफा दे दो, विधानसभा में जाकर काम करो। और इनमें कौन-कौन है वो भी बता देता हूं। मध्य प्रदेश में चुनाव जीतने वाले नरेंद्र सिंह तोमर मंत्री हैं, प्रहलाद सिंह पटेल मंत्री हैं, राकेश सिंह, उदय प्रताप सिंह और रीति पाठक हैं। तो वहीं राजस्थान से चुनाव जीतने वाले कौन-कौन हैं? बाबा बालकनाथ, दिव्या कुमारी और राजवर्धन सिंह राठौर। वहीं छत्तीसगढ़ से गोमती साई और अरुण साव ने भी चुनाव जीता है। और इन सभी 10 सांसदों का इस्तीफा लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने जैसे ही स्वीकार किया, उसके फौरन बाद इन सभी सांसदों को यह NOTICE भी मिल गया दोस्तों कि इन्हें 30 दिनों के अंदर अपना सरकारी बंगला खाली करना है। कुछ दिन तो रुक सकते थे, नहीं रुके। क्यों जानते हैं? यह कानून में तरीका है दोस्तों कि जब कोई नेता सांसद नहीं रहता है तो उसे संसद की आवास आवास समिति की तरफ से जो आवंटित बंगले हैं उसको खाली करना होता है। और यही नियम भाजपा के इन सांसदों पर भी लागू किया गया है। किसी भी सांसद की सदस्यता खत्म होते ही अब उसे 30 दिनों के अंदर ही सरकारी बंगला खाली करना होता है। लेकिन आप याद कीजिए 2014 से पहले का दौर, जब कांग्रेस और यूपीए के शासनकाल में मंत्री, सांसद और नौकरशाह कार्यकाल खत्म भी हो जाते थे, समाप्ति के बाद भी इन सरकारी बंगलों में कई सालों तक बड़े आराम से सरकारी खर्चे पर रहते थे। भूल गए होंगे आप, याद करान, कराने के लिए आपको रिपोर्ट भी दिखा रहा हूं। 2014 की एक आरटीआई रिपोर्ट बताती है दोस्तों कि जब प्रधानमंत्री मोदी की सरकार बनी थी ना, तब लालू यादव, बूटा सिंह, मुकुल वासनिक, ए राजा, दयानिधि मारन ऐसे कुल 22 नेता मियाद पूरी हो जाने के बाद भी सरकारी बंगलों में कई सालों से रह रहे थे। और एक नाम बताना जरूरी है, प्रियंका गांधी वाड्रा उन्नीस सौ सत्तानवे से 35 लोधी स्टेट के बंगले में रह रही थी। वो तो किसी भी सदन की सदस्य नहीं थी। उन्हें जानते हैं ये बंगला सरकार ने क्यों दिया था? सिर्फ इसलिए दे रखा था कि उनकी सुरक्षा एसपीजी करती थी। है ना कमाल, इसी देश में हो सकता है। और आप सोच सकते हैं दोस्तों कि कांग्रेस सरकारों में किस तरीके से लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम उनको मलाई बांटने का शौक था। और जब प्रधानमंत्री मोदी की सरकार बनी 2014 में, तो जानते हैं ऐसे करीब 1500 बंगलों को खाली कराया गया। जी हां, 1500 बंगलों को, आप सोच लीजिए। और इन बंगलों पर कई सालों से नेताओं, सांसदों और नौकरशाहों ने कब्जा किया हुआ था अपनी प्रॉपर्टी। इसके लिए सरकार ने public premises eviction of unauthorised occupants act 1971 में संशोधन करके पूरी स्थिति को बदलने का काम किया। उनको पता था गलत हो रहा है, फिर उन्होंने सोचा कि नियम कानून के तहत ही सारी चीजें होनी चाहिए। और आज भी इसी कानून के तहत हर सांसद को संसद की सदस्यता छोड़ने के 30 दिनों के अंदर बंगला खाली करना पड़ता है। लेकिन आपको याद दिलाना जरूरी है, इसी साल मार्च में राहुल गांधी को मोदी सरनेम कहने को लेकर अपशब्द कहने पर गुजरात के सूरत कोर्ट ने सजा सुनाई। तो देश में राहुल गांधी और कांग्रेस ने हंगामा खड़ा कर दिया। 23 मार्च 2023 को सूरत के मुख्य न्याय न्यायिक मजिस्ट्रेट उन्होंने राहुल गांधी को आईपीसी की धारा 499 और 500 के तहत मोदी सरनेम को गाली देने पर 2 साल की सजा सुनाई थी। याद है ना? अब इस खबर में बहुत ज्यादा नहीं जा रहा हूं मैं। और इसमें representation of the people act 1951 की धारा 8(3 के अनुसार संसद या विधानसभा का कोई सदस्य यदि 2 साल या 2 साल से अधिक की सजा पाता है तो उसकी सदस्यता तत्काल समाप्त हो जाती है। अब जाहिर है दोस्तों, राहुल गांधी को सजा हुई, 2 साल की सदस्यता चली गई। अब सजा मिलने पर सदस्यता खत्म होने वाली इस लिस्ट में ऐसा नहीं कि राहुल गांधी पहले व्यक्ति थे, इससे पहले भी कई सांसदों, विधायकों इनकी भी सदस्यता सजा मिलने के साथ ही रद्द की जा चुकी थी। कौन कौन है मैं कुछ नाम भी बता देता हूं। चारा घोटाले के दोषी लालू प्रसाद यादव, उत्तर प्रदेश से आजम खान, उनका बेटा अब्दुल्ला आजम, तमिलनाडु की पूर्व मुख्यमंत्री जे जयललिता और लक्षद्वीप के सांसद मोहम्मद फैजल भी शामिल है। यानी कई सारे लोग हैं। लेकिन जब राहुल गांधी की सदस्यता रद्द हुई और उन्हें public premises eviction of unauthorised occupants act के तहत 1971 वाला है, 1971, 30 दिनों के अंदर सरकारी बंगला खाली करने का NOTICE आया। जैसे आज भाजपा के 10 सांसदों को मिला, ऐसा नहीं कि अचानक मिल गया या कुछ हो गया, मगर जानते हैं कांग्रेस के साथ साथ पूरी विपक्षी पार्टियां और लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम ने सरकार के विरोध में सड़क से लेकर संसद तक हंगामा खड़ा कर दिया। इस पूरी कानूनी प्रक्रिया पर जो कानून के तहत किया गया था, जानते हैं क्या नैरेटिव बनाया कि लोकतंत्र की हत्या हो रही है। और इसी की आड़ में, इसी नैरेटिव की आड़ में प्रधानमंत्री मोदी और सरकार का विरोध शुरू कर दिया गया। आप सिर्फ देखते जाइए, बड़ी मेहनत से एक एक चीज आपको निकाल कर दिखा रहा हूं। पूरा विपक्ष और इकोसिस्टम इस नैरेटिव को हवा देने के काम में लग गया। बताने लगे प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ इस नैरेटिव पर जनता में अविश्वास पैदा करने के लिए पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उनकी पार्टी भी इस मुद्दे पर साथ देने के लिए आगे आ गई। ये वैसे तो लड़ते हैं, लेकिन जब कोई गलत काम करके फंसते हैं ना, तो ये एक दूसरे के साथ हो लेते हैं, चिपक जाते हैं। और कांग्रेस ने तो दोस्तों मैंने देखा सोशल मीडिया पर हैशटैग रेस्पेक्ट, हैशटैग मेरा घर आपका घर, ये हैशटैग चलाने का प्रयास किया सोशल मीडिया पर। और कांग्रेस का हर नेता राहुल गांधी को घर खाली करने के NOTICE पर अपना गुस्सा निकाल रहा था और यह एहसास कराने का प्रयास कर रहा था कि राहुल गांधी को अपने घर से निकाला जा रहा है, जिस पर उनका जन्म से अधिकार है। मतलब गांधी परिवार होना मतलब जन्म सिद्ध अधिकार होना, भले ही वो सरकारी प्रॉपर्टी हो, आप ये समझ लीजिए। और राहुल गांधी के लिए सोशल मीडिया पर कांग्रेस के नेताओं ने क्या-क्या लिखा था, चलिए कुछ ट्वीट ही आपको दिखा देता हूं। ये शशि थरूर का ट्वीट देखिए बड़े ध्यान से। Today vacates Rahul Gandhi his home at Tughlaq Lane in response to the Lok Sabha Secretariat's order.
The court gave him, अब ये बता रहे हैं कि 30 दिन का समय दिया गया, वेट नहीं किया गया, सारी चीजें। अरे भाई, जब संसद सदस्य रहे नहीं, उस पर रोक लगी नहीं, तो कैसे वो बंगले में रह सकते हैं? फिर तो नियम विरुद्ध हो गया ना। लेकिन ये तो गांधी परिवार के लिए नियम भी तोड़ सकते हैं। अब ये आप वेणुगोपाल का देखिए, They may evict you from a house but you will always have a place in all our homes and hearts. Rahul ji, we know that such episodes won't deter you from raising the voice of the people and speak truth to power. बड़ा लंबा चौड़ा दोस्तों, इसीलिए मैं आपको दिखा दे रहा हूं कि ये कैसे माहौल बनाते हैं, कैसे भूमिका बनाते हैं, गलत चीज को भी कैसे प्रस्तुत करते हैं, ये बता रहा हूं। और यही नहीं, कांग्रेस ने इसका विरोध करने के लिए पूरे देश में मशाल मार्च निकाला। आज कुछ नहीं हो रहा है। फिर भी राहुल गांधी को 22 अप्रैल 2023 को अपना सरकारी बंगला खाली करना पड़ा। जानते हैं क्यों? क्योंकि ये कानूनी प्रक्रिया थी जो सबके लिए एक समान रूप से लागू हो रही थी। राहुल गांधी अपने तुगलक लेन के घर को जब खाली करने गए तो पूरे बंगले की एक एक जगह को घूम घूम कर देख रहे थे। आप देख लीजिए ये वीडियो बड़े ध्यान से, मानो ये उनका घर है, उनका एकदम जैसे पैतृक संपत्ति होती है ना, वैसा कि मेरे पापा ने कमाया है, मुझसे जबरदस्ती छीना जा रहा है, ये इमोशंस क्रिएट किया जा रहा था। और जब अपने इस सरकारी घर, सरकारी बंगला है, इसकी चाबी सरकारी अधिकारियों को सौंप कर बाहर निकले तो क्या कहा आपको, फिर आपको वो सुनाता हूं, एक बार सुन लीजिए।
ये जो घर है 19 साल के लिए हिंदुस्तान की जनता ने मुझे दिया, तो सबसे पहले मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूं। और सच्चाई बोलने की कीमत है आजकल, मैं कीमत चुकाता जाऊंगा।
देख रहे हैं ना? और इससे साफ है दोस्तों कि किसी भी कानूनी प्रक्रिया पर कांग्रेस और लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम बिल्कुल उस कृत्य से उल्टा नैरेटिव बनाता है जो वो कर रहा होता है। और इस नैरेटिव को राहुल गांधी विचारधारा की लड़ाई बताते हैं, जो शुद्ध रूप से, विशुद्ध रूप से उनकी व्यक्तिगत लड़ाई है, उनकी पारिवारिक लड़ाई है, ये विचारधारा की लड़ाई नहीं है दोस्तों। और ये बयान इसीलिए आपको सुना रहा हूं।
ये सोचें कि मुझे डिस्क्वालीफाई करके, धमका के, जेल में डाल के मुझे बंद कर सकते, नहीं, मेरी वो हिस्ट्री नहीं है। मैं हिंदुस्तान के लोकतंत्र के लिए लड़ रहा हूं।
एक बात यह भी याद रखिए कि कांग्रेस पार्टी और लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम जिसे विचारधारा की लड़ाई बताता है, वो सिर्फ और सिर्फ नेहरू गांधी परिवार की राजनीतिक हैसियत को बचाने और बढ़ाने की कवायद है। और इसी कवायद में राहुल गांधी हर जगह लगे रहते हैं। सदस्यता जाने के बाद जब वो अपने संसदीय क्षेत्र वायनाड पहुंचे तो यहां भी अपनी व्यक्तिगत लड़ाई को वायनाड के लोगों का संघर्ष बता रहे थे। सुन लीजिए।
The MP, member of parliament, is just a tag. It's a position, it's a post. So the BJP can take away the tag. They can take away the position. They can take away the house. They can put me in jail, but they cannot stop me from representing the people of Wayanad.
और आश्चर्य तो तब होता है दोस्तों जब राहुल गांधी इस वैचारिक खोखलेपन को जो इनका है, आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन जैसे लोग सोशल मीडिया पर समर्थन देते हैं। अब बरखा दत्त के साथ इन्होंने बातचीत की, पूरा नैरेटिव बुना। मैं ये वीडियो दिखा नहीं सकता क्योंकि ये भी यूट्यूब चैनल है, लेकिन मैंने जो सुना और लिखा पढ़कर वो आपको बता देता हूं। ये क्या लिखते हैं, इसमें लिखते हैं कि ये जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, और पूरी कहानी, पूरा बयान मैं थंबनेल केवल दिखा दे रहा हूं आपको ताकि आपको समझ में आ जाए पूरा नैरेटिव। मैं तो, मुझे तो कई बार लगता है ऐसे ही लोगों को तो नहीं बना दिया गया रिजर्व बैंक का गवर्नर, क्योंकि इनके बारे में तो और भी चीज सामने आई है ना। बड़ा बोल रहे थे कि 5% से अधिक जीडीपी नहीं होगा, भैया कितना हो गया जीडीपी? खैर छोड़िए, राहुल गांधी के वैचारिक खोखलेपन का तब और पर्दाफाश हो गया दोस्तों। आगे बता रहा हूं, जब सुप्रीम कोर्ट ने निचली अदालत की सजा के फैसले पर रोक लगा दी, ये गए सुप्रीम कोर्ट, रोक लग गई, और लोकसभा के स्पीकर ने, बड़े ध्यान से सुनिए, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आते ही राहुल गांधी की सदस्यता तुरंत बहाल ही नहीं कर दी, ऐसा नहीं कि सिर्फ सदस्यता दी, बल्कि संसद सदस्य होने के नाते उन्हें तुरंत वही बंगला भी आवंटित कर दिया। यानी जिस कानूनी प्रक्रिया के तहत राहुल गांधी की सदस्यता गई, वापस भी आई, उसी के तहत बंगले की सुविधा भी प्राप्त हो गई। मगर ये लोग इसे विचारधारा की लड़ाई बनाने का हथियार बनाते हैं और इसी सच से सामना करते हैं कि इस विचारधारा का इस्तेमाल ये व्यक्तिगत हित के लिए होता है। ये ऐसा नहीं कि इसका सार्वजनिक जीवन से कोई लेना देना हो, ये इनकी अपनी लड़ाई है, ये इनकी अपनी करनी है और उन्हीं करनी की वजह से कानून के हिसाब से कार्रवाई की गई थी। तो कुल मिलाकर साथियों, देश में कांग्रेस और लेफ्ट लिबरल पार्टियां प्रधानमंत्री का विरोध करने के लिए व्यक्तिगत अनैतिकता और भ्रष्टाचार के मुद्दे को वैचारिक विचारधारा का जामा पहनाते हैं। उसे देश की जनता पिछले 9 सालों से, साढ़े नौ सालों से देखकर अच्छी तरह समझ चुकी है। और इसीलिए आज जब विपक्ष की पार्टियां संविधान, लोकतंत्र और सामाजिक न्याय की बात करती हैं तो लगता है कि वे देश की जनता के लिए नहीं बल्कि अपने और अपने परिवार और अपने इकोसिस्टम की तुष्टिकरण की बात कर रही है। 140 करोड़ लोगों का साथ लेकर और उनका विकास करने की भावना से मुक्त लेफ्ट लिबरल विचारधारा में वो ताकत नहीं है जो भारत की आत्मा को स्पंदित कर सके। विचारधारा का यही खोखलापन आज हम सब के सामने है। भाजपा सांसदों की कहानी से, कांग्रेस और लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम की इस पूरी गंदगी से दोस्तों देश की जनता वाकिफ हो रही है। और इसीलिए इस खबर को किसी ने दिखाया नहीं। भारतीय जनता पार्टी के सांसदों को जो NOTICE मिला है ना, मेन स्ट्रीम मीडिया ने एक तरीके से छोड़ दिया, बस कहीं इधर उधर छप गई खबरें। लेकिन जब राहुल के साथ होता है तब क्या होता है, इसीलिए पूरे संदर्भ के साथ इस खबर को दिखाने का प्रयास किया। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है दोस्तों आपको पसंद आया होगा। बहुत मेहनत के साथ सारी कहानियां निकालकर आपके सामने एक सूत्र में पिरोने की कोशिश की। बताइएगा कैसा लगा, आप कमेंट कीजिएगा, कमेंट के अलावा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बाकी लोगों तक भी पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।